नमस्कार किसान भाइयों, ये जो आप पौध देख रहे हैं ये आम का पौध है। आम के पौध में जब कीट पकड़ लेता है नीचे जड़ में, शाखाओं में या नीचे रूट में, उसको किस प्रकार से नियंत्रण करेंगे। आम हो या लीची या कटहल हो या कोई भी पौधा होता है, उसको किस प्रकार से नियंत्रण करेंगे, कैसे कीट से बचाएंगे और ज़्यादा फलन के लिए इसमें कैसे फर्टिगेशन करेंगे कि ज़्यादा आप फलन ले सकते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करें और video को like Karen. तो देख रहे हैं कि किसान भाइयों के सारे जो पौधे हैं उसमें छोटे बड़े सभी कीट इसमें लगा हुआ है, फंगी लगा हुआ है, चींटियाँ लगा हुआ है। और जो गराड़ी जो कीट होता है, जो दो इंच का होता है सफ़ेद, वो इस पेड़ में लग जाने के बाद जो होता है पेड़ का जो आयु होता है वो कम कर देता है। फिर उसके बाद जो होता है धीरे धीरे ये पौधा जो होता है वो सूखने के तरफ बढ़ने लगता है और लास्ट में सूख जाता है। और छोटे छोटे जो दीमक होता है और भी बहुत सारे अन्य कीट होता है उसमें पकड़ लेता है। तो आपके उधर जो होता है इस बड़े जो दो इंच के सफ़ेद गरारे जो कीट होता है उसको क्या बोलते हैं, प्लीज़ वो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपके उधर उस कीट को क्या बोलते हैं। कि पूरे जो देखेंगे कि इसे सुकरा सुकरा सा और दो इंच का होता है वो कीट, वो कीट लग जाने के बाद जो होता है इसमें जो सब देख रहे हैं कि सारे जो है वही लकड़ी का जो ये तना जो देख रहे हैं उसमें छेद किए हुआ है और रास्ता रूट जो बनाया हुआ है वही बनाया हुआ है। जो अंदर का जो भाग होता है उसमें छेद नहीं कर पाया हुआ है, जो ऊपर ऊपर से था वो कर कर के ऊपर के तरफ जा रहा था। और फिर उसके बाद जो होता है वो तना के अंदर घुस जाता है, पेड़ के अंदर जब घुस जाता है तब पेड़ सूखने लगता है। तो पेड़ के अंदर अभी नहीं घुसा हुआ था, जो छाल होता है इसका ढाल, उसी के ऊपर अभी वो छेद करके चल रहा था, घूम रहा था। तो उसको नियंत्रण करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इसका जड़ जो होता है वहाँ पर के जितने भी सारे मिट्टी के ऊपर जो घास होता है उस सभी घासों को हम लोग क्या करेंगे, कुदाल या फावड़े के सहारे से सभी को हटा देंगे। और जो छाया होता है, जो कीट उट उसमें छुपा रहता है वो हट जाएगा, क्योंकि इसमें हवा और धूप लगना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इस प्रकार से खरपतवार को जो होता है वो नियंत्रण करके हटाएंगे, यहाँ से नियंत्रण कर देंगे बिल्कुल, और सफाई करके इस प्रकार से रखेंगे ताकि यहाँ पर हवा और धूप लगेगा। उसके बाद इसके जड़ में जो होता है दो फीट के आसपास तक खुदाई करेंगे इस प्रकार से। और खुदाई करने के बाद जो होता है इसका जो जहाँ तक रूट होता है वहाँ तक हम खुदाई करेंगे, क्योंकि रूट के बिल्कुल खाली नहीं करेंगे। जब रूट दिखने लगेगा वहाँ तक खुदाई करेंगे। तो पहले कुदाल से कर लेते हैं, फिर उसके बाद ऐसे रूट दिखने लगता है तो छोटे सहारे से लेकर के खुरपी हो गया या किसी हांसी से जो रूट के चारों साइड जो मिट्टी लगा होता है उसको थोड़ा थोड़ा सा निकाल करके जो रूट होता है वो बिल्कुल ऊपर लाएंगे ताकि दिखने लगे। तो इस प्रकार से देख सकते हैं, जैसे कि रूट जब दिखने लगे, देख रहे हैं कि सभी आमों को पेड़ में जो रूट होता है नीचे वाला वो दिख रहा है।
तो दिखने के बाद जो होता है क्या करेंगे इसमें, सबसे पहले इस, ये सब जो देख रहे हैं कि खोल करके इसको एक दिन के लिए हम लोग इसको छोड़ देंगे हवा लगने के लिए। एक से दो दिन भी रख सकते हैं। इसमें धूप और हवा जो लग जाता है, मिट्टी जब सूखने लगता है तो कीट जो होता है ऑटोमेटिक यहाँ से भाग ही जाता है। और जो बचा हुआ मिट्टी में छुपा हुआ कीट होता है उसको मारने के लिए हम लोग जैसे कि अभी हम फट दवा को यूज करेंगे, उस दवा को आप अपने पौधे पर यूज करके देखेंगे और आजमाएंगे तो फलन भी ज़्यादा ले सकते हैं पौधे से और कीट पर भी नियंत्रण पा सकते हैं। तो इसको जैसे कि हम लोग इसमें फर्टिगेशन करेंगे तो कुछ कुछ इस प्रकार से करेंगे। जैसे कि देख रहे हैं कि अभी धूप लगा हुआ है, इसमें धूप लग गया हुआ है सभी के, और उसके आसपास जितने भी ज़मीन के आसपास में जो पेड़ के आसपास में जो ज़मीन सब है वो सभी का जो खुदाई कर दे। और ये काम आप जैसे कि फ्लावरिंग होने वाला है, मंजर आने वाला है, तो उसे दो महीना या डेढ़ महीना पहले ही करें, क्योंकि मंजर आने के समय में करते हैं तो पौधे को डिस्टर्ब होता है। तो जब मंजर आने वाला होता है उससे पहले ये काम करना होता है, तो ये काम अपने पौधे में ज़रूर करें। तो इस प्रकार से कुछ आप ले सकते हैं। तो सबसे पहले मिट्टी खुदाई करके जो आप रखे रहते हैं उसके बाद जो काम आपको करना है कि क्लोरपाइरीफॉस जो आता है इसी में आता है एक एम एल दो लीटर पानी में मिला करके इस हिसाब से जितना पेड़ है उतने दवा मिला करके उस हिसाब से पानी मिला करके उसको स्प्रे करें। जहाँ से कीट खाया हुआ पेड़ को वहाँ से लेकर के और जड़ तक नीचे तक बिल्कुल भिगो दे इसको। फिर भिगोने के बाद में अगर ऊपर आपको स्प्रे करना है तो इसके बाद इमिडाक्लोप्रिड seventy point eight S L में जो आता है एक एम एल मात्रा लेकर के इसका दो लीटर पानी में मिक्स करके इसको शाखा से ऊपर आप छिड़क सकते हैं। जहाँ छोटे कीट लगा होता है, फफूंद लगा होता है, वहाँ पर जो बड़े कीट होते हैं जैसे कि गरारे होते हैं उसके लिए क्लोरपाइरीफॉस जो होता है उसको जड़ में दे बिल्कुल। और स्प्रे कर देने के बाद में जो होता है उसके बाद आप इसमें फर्टिगेशन करने के लिए फास्फोरस ले। फास्फोरस में आप डीएपी ले सकते हैं। तो डीएपी को ले करके इसमें फिर आप पोटास को मिलाएं। तो डीएपी के मात्रा कितना लेना है, जैसे कि अगर पौधा आपको पाँच साल से दस साल का है तो आप आधे किलो के मात्रा में आप जो डीएपी है फास्फोरस वो ले सकते हैं, और पोटास जो होता है वो 200 ग्राम ले सकते हैं। तो इस हिसाब से आप जो है अनुपात में पूरे खाद को मिश्रण करें एक जगह पर रख करके खाद को, और फिर इस प्रकार से जो देख रहे हैं पोटास, फिर पोटास को मिला करके उस हिसाब से सभी को मिश्रण करना पड़ता है। फिर इसमें कीट जो होता है, जो मिट्टी में कीट मारने के लिए जो आता है, तो आप उसके लिए कई सारे दवा आता है, लेकिन इस खाद में मिलाने के लिए फर्टिगेशन के लिए फेराडाउन जो आता है वो ज़्यादा बेटर होता है। तो जो फेराडाउन आता है ये जो देख रहे हैं इसको आप उसमें मिला दें तो एक पौधे के हिसाब से आप 50 ग्राम ले लें, 50 ग्राम पर पौधा के हिसाब से दे सकते हैं। तो 50 ग्राम ले करके पौधा के हिसाब से उसमें मिलाएं तो इसको फेराडाउन को उसी खाद में रख करके इसको भी मिला देना है। तो इस प्रकार से डाल करके सभी को और मिक्स करें। और मिक्स करने के बाद जो होता है, जो खाद आप बनाए होते हैं, इस खाद को उस जड़ में चारों साइड से गिरा देना होता है और गिरा करके मिट्टी ऊपर से डाल दे। डालने के बाद देखेंगे कुछ दिन के बाद जो होता है वो कीड़ा भी मर जाएगा, आपका आम का जो फर्टिगेशन होता है, खाद जो होता है वो भी हो जाता है। तो ये काम जो होता है मंजर आने से पहले ही करें। मैं फिर बताने देना चाहता हूँ कि जब मंजर आने वाला होता है उस समय नहीं करें, कम से कम मंजर आने से डेढ़ से दो महीना पहले ही ये काम अवश्य करें और आपका फलन जो है वो ज़्यादा आएगा और क्वालिटी भी, क्वांटिटी भी और पेड़ का भी जो सेफ्टी होता है वो बना रहेगा। तो इस प्रकार से अगर आप अपने आमों को फर्टिगेशन करते हैं और ट्रीटमेंट करते हैं तो आपका जो मंजर है वो भी अच्छे से निकलेगा और आम भी सही से आ पाएगा और उसमें जो कीट होता है या फफूंद होता है वो भी नहीं लग पाएगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।